Differentiation basically हमारे पास क्या होती है? Differentiation ने हमें ये बताया था कि किस तरीके से एक चीज़ के रिस्पेक्ट में दूसरी चीज़ में कैसे चेंज आता है। जैसे कि अगर हम ये कहते हैं बच्चे कि अगर मेरे को y is a function of x, y क्या है? It is a function of x, मतलब y की वैल्यू x पर डिपेंड करती है। तो अगर मैं x के अंदर छो-, छोटा सा भी चेंज लाऊंगा तो उस x के रिस्पेक्ट में y में क्या चेंज आएगा, that is differentiation. अब जैसे यहाँ पे अगर हम देखते हैं, हम लिखते हैं मान लो dy by D x, तो इसका एग्जैक्ट मीनिंग यही होता है कि जैसे जैसे x के अंदर वेरिएशन आएगी उस x के रिस्पेक्ट में y में क्या चेंज आने वाला है। जैसे अगर एग्जाम्पल के तौर पे हम y is equal to sine x ले लेते हैं, तो हमें पता है जैसे जैसे x की वैल्यू चेंज होती जाएगी वैसे वैसे पूरे साइन x की वैल्यू चेंज होगी। अगर x हमारा ज़ीरो था तो y भी हमारा ज़ीरो था, क्योंकि साइन ज़ीरो ज़ीरो होता है। अगर x हमारा हमने देखा था थर्टी डिग्री होता है तो y हमारा क्या निकलेगा, साइन थर्टी, साइन थर्टी क्या होता है हमारा वन बाई टू। अगर x हमारा 45 डिग्री आया था तो y हमारा क्या निकल गया था, वन बाई रूट टू आया था, क्योंकि साइन 45 की वैल्यू एंड सो ऑन। तो हमें क्या दिख रहा है, जैसे जैसे x में चेंजेस आते जा रहे हैं वैसे वैसे y में भी चेंजेस आते जा रहे हैं। अब ये जो चेंजेस हैं 0, 30, 45, 60, ये बहुत बड़े बड़े हैं। अगर हम बहुत छोटे छोटे चेंजेस की बात करें, उन स्मॉल चेंजेस को हम d बाई डी एक्स से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। That is small change in value of y with respect to small change in value of x. This is differentiation. Exact इसका प्रैक्टिकल मीनिंग ये है Differentiation का। अब हम सीधा बात करते हैं फॉर्मूला से कि हमारे पास जो Differentiation के formulas होते हैं वो होते क्या हैं। जैसे y is equal to x raise to the power n है, ये हमारा सबसे ज़्यादा बेसिक और सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाली चीज़ है जो कि power rule लगेगा। power rule में क्या होगा, जब हम डेरिवेटिव करेंगे d y by d x तो इसमें पावर जो है x की वो आगे मल्टीप्लाई हो जाएगी और एक पावर रिड्यूस हो जाएगी, n x raise to the power n minus one. जैसे कि यहाँ पे अगर हम बात कर लेते हैं, एग्जाम्पल लेते हैं, y is equal to x की पावर फाइव था जैसे, और मैंने डेरिवेटिव निकाला d y by d x, तो क्या होएगा, derivative of x raise to the power five हमारे पास आ जाएगा five x raise to the power four, क्योंकि फाइव में से कम हो गया, एन माइनस वन होना था तो यहाँ पे चार आ गया। क्लियर है ये? तो इस तरीके से ये हमारे पास Differentiation आ गई है x raise to the power five की। यहाँ पे जितनी मर्जी बड़ी पावर होती है, जैसे y is equal to x raise to the power मान लो 99 है, तो जब मैं इसका डेरिवेटिव निकालूंगा तो वो क्या निकलेगा, 99 आगे multiply x raise to the power 98। Simple. यहाँ पे ज़रूरी नहीं है ये पावर जो होगी हमेशा नेचुरल नंबर या होल नंबर ही हो, अगर फ्रैक्शन भी होगी तो भी सेम फिनोमिना लगेगा। जैसे x की power let us assume square root है, y is equal to x की पावर वन बाई टू, एक तरह से यही बना, स्क्वायर रूट का मतलब x raise to the power one by two बना। तो जब मैं डेरिवेटिव करूंगा d y by d x, ये क्या बनेगा, पावर आगे मल्टीप्लाई होगी और x की power one by two minus one होगी, जिसको हम क्या लिखेंगे, one by two x raise to the power minus one by two. Clear है? और इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, one by two root x.
सिंपल है ये। तो ये इस तरीके से हमारी Differentiation हो सकती थी। ये सिंपल हमने क्या किया, अभी power rule डिस्कस किया है। इसके बाद हम कुछ स्पेशल जो जैसे अब Trigonometric functions होते हैं, एक्सपोनेंट होता है, लॉगरिथमिक फंक्शंस होते हैं, उनके डेरिवेटिव समझते हैं। इन डिफरेंस इन बेसिकली formulas को हम डिराइव कर सकते हैं फर्स्ट प्रिंसिपल से, लेकिन हमें फर्स्ट प्रिंसिपल करना नहीं है अभी। जब तक क्वेश्चन में बोला ना जाए कि यूजिंग फर्स्ट प्रिंसिपल, तब तक हमें डिराइव नहीं करना होता। तो एज ए formulas हम इन्हें याद रखेंगे। अब वैसे बता देता हूँ, जब हम डेरिवेटिव निकालते होते हैं तो d y by d x निकालने के लिए हमारे पास जो फर्स्ट प्रिंसिपल था वो था limit h approaches to zero f of x plus h minus f of x whole divided by h. जैसे कि मान लो मेरे पास y is equal to sine x था, तो y को ही हम f of x लिख सकते हैं। तो f of x sine x था, f of x plus h क्या आएगा, sine of x plus h. तो जब हम Differentiation निकालेंगे, d y by d x निकालेंगे, तो वो क्या हो जाती है, limit h approaches to zero f of x plus h that is sine of x plus h minus sine x whole divided by h. और इसको जब सॉल्व करेंगे, साइन सी डी का फॉर्मूला डालेंगे, sine c minus sine d, sine c minus sine d का फॉर्मूला होता था two cos c plus d by two that is x plus h plus x whole by two and sine c minus d by two x plus h minus x whole by two whole divided by h, ये आता था। अब यहाँ से हमारे पास बनेगा limit h approaches to zero two cos x plus x two x, तो two x plus h by two and यहाँ बन गया हमारा साइन टू एक्स से एक्स कट गया, तो ये हमारे पास बच गया h by two whole divided by h. अब हम हम क्या करेंगे इसके अंदर, जैसे कॉस वाली वैल्यू है इसको मैं सेपरेट करके लिख लेता हूँ थोड़ा सा इसके एंगल को, two cos x plus h by two बन गया ये, और ये बन गया sine h by two whole divided by h. अब इसको टू से मल्टीप्लाई और टू से डिवाइड कर देते हैं, क्योंकि ये साइन थीटा बाय थीटा जो होता है, और जब थीटा अप्रोचेस टू ज़ीरो हो तो ये बन गई वैल्यू वन, तो ये हमारे पास बन गया है limit h approaches to zero और इस टू से ये टू कट गया, cos of x plus zero into one that is cos x. तो ये एक तरह से हमने डेरिवेशन कर दिया कि साइन एक्स का जो डेरिवेटिव निकला था हमारा, जब y is equal to sine x था, उसका डेरिवेटिव जो निकला वो कॉस एक्स आ गया। इस तरीके से हम हर Differentiation के फॉर्मूला को डिराइव कर सकते हैं। इस प्रोसेस को हम कहते हैं फर्स्ट प्रिंसिपल। लेकिन ये सिर्फ तब लगाना होता है अगर क्वेश्चन में मेंशन होता है। हम अब डायरेक्ट formulas याद रखेंगे, हर किसी का मैं डिराइव नहीं कर रहा हूँ, जो अब आगे के हर बाकी Trigonometric रेशियोज हैं या जो भी फंक्शंस हैं उनके हम डायरेक्टली लिख रहे हैं। तो हमने क्या देखा, साइन एक्स का डेरिवेटिव। अब मैं डेरिवेटिव को डैश से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ टाइम सेव के लिए, कि जो d y by d x है that means वो साइन एक्स की पार्ट डैश है। डैश का मतलब डेरिवेटिव। साइन एक्स का डेरिवेटिव क्या होएगा बच्चा, कॉस एक्स। कॉस एक्स का डेरिवेटिव होता है minus sine x. Tan x का डेरिवेटिव हमारे पास होता है Secant square x, secant x का डेरिवेटिव होता है हमारे पास secant x tan x, cot x का डेरिवेटिव होता है हमारे पास माइनस कोसिकेंट स्क्वायर एक्स, और कोसिकेंट एक्स का डेरिवेटिव होता है हमारे पास minus cosec x cot x. ये हमारे पास छः Trigonometric रेशियोज हैं जिनका डेरिवेटिव हो गया। इसके बाद हमारे पास आता है, अगर अपने पास कोई एक्सपोनेंट फंक्शन आ जाता है जिसको ई की पावर एक्स जैसे कहेंगे, तो ई की पावर एक्स का जो डेरिवेटिव होगा वो ई की पावर एक्स ही रहेगा, उसमें कोई चेंज नहीं आएगा। log एक्स का अगर हम डेरिवेटिव करेंगे तो इसका आ जाता है सीधा वन बाई एक्स। और अगर कोई कांस्टेंट फंक्शन आ जाता है, कोई भी कांस्टेंट, जैसे वन है, टू है, फाइव है, एट है, हंड्रेड है, ए बी सी कोई भी, तो इन कांस्टेंट फंक्शंस के अंदर क्या होगा, जैसे कि हमें पता है कांस्टेंट के अंदर तो चेंज आ ही नहीं सकता, कांस्टेंट होते ही वो हैं जिसके अंदर कोई वेरिएशन नहीं आ सकती, तो कांस्टेंट का डेरिवेटिव स्टेट अवे क्या आ जाता है, जीरो आ जाता है। इसके अलावा ए की पावर एक्स का अगर हम डेरिवेटिव करेंगे तो ए की पावर एक्स का होता है ए की power x log a. Clear है? ये हमने कुछ स्पेसिफिक फंक्शंस के डेरिवेटिव निकाल दिए, बाकी जहाँ जहाँ आते जाएंगे हम उनको डिफ्रेंशिएट करते जाएंगे। ठीक है, अब इसके अंदर सबसे पहले हमारे पास जो मोस्ट इंपॉर्टेंट रूल होते हैं उसके अंदर एक आता है product rule. Product rule, product rule का मतलब क्या होता है, जिस टाइम पे कोई दो फंक्शंस आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हो, जैसे एक है u एक है v, अगर ये आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं और मुझे उसका डेरिवेटिव निकालना है, एग्जाम्पल लिख लेते हैं साथ के साथ, जैसे कि मान लो एक्स स्क्वायर और साइन एक्स, एक एल्जेब्रिक है एक Trigonometric है, और मिला जुला के ये हमारा क्वेश्चन था जिसका हमें डिफ्रेंशिएट करना था। तो ऐसे में जब दो फंक्शंस आपस में मल्टीप्लाई हो रहे होते हैं तो हम लगाते हैं product rule. Product rule क्या कहता है, एक फंक्शन को रखा, दूसरे का किया डेरिवेटिव, प्लस पहले वाले को रखा, अब इसका डेरिवेटिव। ठीक है, u को रखा v का डेरिवेटिव, v को रखा u का डेरिवेटिव, बीच में प्लस है तो जिस मर्जी तरीके से कर लोगे। क्लियर है। अब जैसे इसका हम क्या करेंगे, इस वाले क्वेश्चन के अकॉर्डिंगली हमारे पास आ गया साइन एक्स को रखा एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव प्लस एक्स स्क्वायर को रखा साइन एक्स का डेरिवेटिव। ठीक है, तो हमने क्या देखा है, sine x as it is, x square का डेरिवेटिव आ गया two x plus x square as it is, sine x का डेरिवेटिव आ गया कॉस एक्स। डन है। तो ये हमारे पास क्या आ गया, एक तरह से आंसर निकल गया, खत्म बात। ये आ गया हमारा product rule. डन। प्रोडक्ट के बाद आता है division rule. Division rule में हम क्या करते हैं, जिस टाइम पे हमारे पास दो फंक्शंस न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर की टर्म्स में होंगे, जैसे कि एग्जाम्पल क्रिएट कर लेते हैं फिर से, जैसे x square by sine x होता अगर, तो हमें इसका डेरिवेटिव करना है। तो जब हम इसका डेरिवेटिव करेंगे तो हम कैसे करेंगे, न्यूमरेटर बाय डिनोमिनेटर में डिनोमिनेटर को रखा न्यूमरेटर का डेरिवेटिव माइनस न्यूमरेटर को रखा डिनोमिनेटर का derivative whole divided by denominator का स्क्वायर। क्लियर है। इसमें अब कैसे करेंगे, जैसे हमने जब इसका डेरिवेटिव किया, डिनोमिनेटर था साइन एक्स, उसको रखा और एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव करेंगे माइनस न्यूमरेटर को रखा और जो डिनोमिनेटर है उसका डेरिवेटिव करेंगे, होल डिवाइडेड बाय डिनोमिनेटर का स्क्वायर, साइन एक्स का होल स्क्वायर। तो ये हमारे पास बन गया sine x as it is, x square का डेरिवेटिव आ गया two x minus x square as it is, sine x का डेरिवेटिव आ गया cos x whole divided by sine x का होल स्क्वायर। ये हमारा आंसर आ गया। इसके बाद सिर्फ सिंप्लीफिकेशन बच गई है, जिसको जिस भी फॉर्म में हमें जितना मैक्सिमम सिंप्लीफाई कर सकेंगे उतना करते जाएंगे, अदरवाइज Differentiation यहाँ complete हो चुकी है। क्लियर है? ये हमारा न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का केस आ गया। अब इसी के साथ केसेस आते हैं जिसके अंदर हमें chain rule अप्लाई करना होता है। अब ये chain rule क्या है? chain rule कोई अलग से कोई फॉर्मूला नहीं है, अलग से कोई रूल नहीं है, लेकिन एक फंक्शन ऐसा होगा, एक क्वेश्चन ऐसा होगा जिसके अंदर मल्टीपल फंक्शन इन्वॉल्व होंगे। पावर भी आएगी, कोई Trigonometry भी आ गया, साथ में उसके कोई लॉगरिथमिक भी आ गया। तो अब उन सारों को मिला जुला के कैसे करते हैं वो chain rule समझाएगा। क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। जैसे हमारे पास है y is equal to sine of log of x square और इसकी पावर भी डाल देते हैं हम लोग, होल की पावर थ्री। अब यहां अगर इस क्वेश्चन को देखें, y is equal to sine of log of x square whole की पावर थ्री, यहाँ पावर भी आ गई है, log भी अपना Trigonometric फंक्शन भी आ गया, और वो trigonometric function further log x पे डिपेंड कर रहा है और log भी फर्दर फिर x पे डिपेंड कर रहा है और x की भी पावर है। तो इतनी सारी इसके अंदर चीज़ें रिलेट कर रही हैं। तो अब हम क्या करने वाले हैं, जब हम डेरिवेटिव करेंगे, dy by D x करेंगे, तो सबसे पहला काम क्या है, हमें power rule. सबसे पहला काम होता है पावर पकड़ो, पावर आगे आ गई मल्टीप्लाई, है ना, और ये आएगा sine of log of x square का होल स्क्वायर। पावर आगे मल्टीप्लाई और एक पावर कम, और इसका अब हम करेंगे फर्स्ट फंक्शन का derivative, that is sine of log x square का डेरिवेटिव। ठीक है, अब साइन का डेरिवेटिव हो जाएगा तो three sine of log x square का होल स्क्वायर। ठीक है, अब साइन का डेरिवेटिव क्या होता है, कॉस। साइन का डेरिवेटिव कॉस हो गया, जो x का थीटा था, जो x का एंगल था वो एज इट इज आ गया। साथ में जो ये, अब ये तो खुद एक फंक्शन है, अब हमें इसका भी डेरिवेटिव करना है, साथ में अब हम इसका डेरिवेटिव करेंगे नेक्स्ट स्टेप में three sine of log x square का whole square into cos of log of x square into log का डेरिवेटिव क्या होता है, one by one by x. अब यहाँ पे एक्स स्क्वायर था तो वन बाई एक्स स्क्वायर हो गया। अब एक्स स्क्वायर भी एक फंक्शन है तो इसका भी नेक्स्ट स्टेप में डेरिवेटिव कर देते हैं। तो ये क्या बना, three of sine of log x square का square into cos of Log x square into one by x square, और एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव क्या आ गया? टू एक्स, और फर्दर जब मैं एक्स का डेरिवेटिव करूंगा तो एक्स का डेरिवेटिव होगा वन। तो ये हमारा पूरा मिला जुला के आंसर आ गया। इसको हमें हर बार इतनी स्टेप्स करके दिखाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। अगर हम इसको सीधा सिंगल स्टेप में करना चाहें तो अब मैं इसी क्वेश्चन को एक सिंगल स्टेप में करके दिखाता हूँ। देखो यहीं पे इसी क्वेश्चन को हम एक सिंगल स्टेप में करेंगे। देखो सबसे पहले क्या हुआ, power rule, three of sine of log x square, कुछ अलग नहीं है, सिंपल बस है कि एक बारी में लिख देंगे, इनटू साइन का डेरिवेटिव क्या होता है, अब हमने पकड़ा साइन, साइन का डेरिवेटिव होता है cos of log of x square, log का डेरिवेटिव होता है वन बाई एक्स, वो एक्स स्क्वायर आ गया, और एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव होता है टू एक्स, और ये हमारा आंसर आ गया। समझ में? इसको हमने सिंगल स्टेप में कर दिया। और ये हमने किया क्या, ये chain rule था अपना, एक तरह से चेन चलाते गए हम और फंक्शन से फंक्शन, फंक्शन से फंक्शन हम आगे आगे डेरिवेटिव करते गए, और इसी तरीके से ये हमारा सेम आंसर आ गया। क्लियर है? ये हमारे पास आ गया chain rule. अब chain rule के बेसिस पे बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं जो हमें सॉल्व करने होते हैं। जैसे कोई भी एग्जाम्पल उठा लो, कोई भी किसी भी तरीके का एक और एग्जाम्पल कर लेते हैं। जैसे कि हमारे पास क्वेश्चन है y is equal to twice of cot of x square whole under the root. अब यहाँ पे क्या है, इसको अगर मैं लिखना चाहूँ, मैं इसको ऐसे लिख लूँ, twice of cot of x square whole raise to the power one by two. जब मैं इसका डेरिवेटिव करूँगा d y by d x, सबसे पहले क्या लगेगा, power rule. Power rule में क्या होगा, टू इंटू, अब देखो जो ये टू है ये इसके साथ मल्टीप्लाई में है, ये एक कांस्टेंट फंक्शन है। अगर मैं इसमें product rule लगाऊंगा भी तो टू का तो डेरिवेटिव बाद में सेपरेट होकर जीरो ही हो जाना है। तो ऐसे सिचुएशन में हम जब कांस्टेंट है ना, जो साथ में उसका कोफिशिएंट बन के आया है, ये इंडिविजुअल कोफिशिएंट कांस्टेंट नहीं है, अकेला कांस्टेंट प्लस माइनस में होता तो डेरिवेटिव स्ट्रेट अवे जीरो होता। यहाँ पे एक कोफिशिएंट है एक तरह से, कांस्टेंट नहीं है सिर्फ। तो ये जो कोफिशिएंट है ये साथ में बस मल्टीप्लाई में लिख लेना है हमने, मल्टीप्लाई में लिखा। अब इसके ऊपर power rule लगा तो power rule में वन बाई टू आगे मल्टीप्लाई, और कॉट एक्स स्क्वायर होल की power one by two minus one minus one by two बनेगा। और कॉट का डेरिवेटिव क्या होता है, माइनस कोसिकेंट स्क्वायर एक्स। अब यहाँ एक्स की जगह एक्स स्क्वायर था और एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव आएगा टू एक्स। ये हमारे पास आंसर आ गया। अब सिर्फ सिंप्लीफिकेशंस बच गई हैं, जो भी हमारा सिंप्लीफाई करके आंसर आएगा वो आंसर है। क्लियर है? Differentiation यहाँ हो चुकी थी, डन। अब हम बात करें inverse Trigonometric functions के, तो inverse Trigonometric functions में जैसे कि हमारे छः inverse थे, मैंने उनके छः के छः के formulas लिख दिए, एक बार उन्हें देख लेते हैं हमारे पास हैं क्या ये। जब हम इन formulas की बात करें तो बच्चा देखो, जब y is equal to sine inverse x था तो हमारे पास d y by d x क्या बन गया, One upon under root of one minus x square. जब हमारे पास y is equal to cos inverse x था तो cos inverse x का डेरिवेटिव आता है minus one over under root of one minus x square. जब y is equal to tan inverse x आता है तो उसका डेरिवेटिव होता है one over one plus x square. और जब y is equal to cot inverse x होता है तो उसका आता है minus one over one plus x square. Secant inverse x का डेरिवेटिव आता है one upon x into x square minus one और कोसिकेंट का आता है minus one upon x into square root of x square minus one. ये हमारे पास छः के छः Trigonometric inverse फंक्शंस का, inverse Trigonometric functions के derivatives हैं जिनको हम यूज़ करेंगे और अब क्वेश्चंस में सिंप्लीफाई करेंगे। स्टार्ट करते हैं कुछ क्वेश्चन से। जो हमारे पास जैसे क्वेश्चंस हैं, अब इनके अंदर क्वेश्चंस करने से पहले inverse Trigonometric वाले जो स्पेसिफिकली differentiation के क्वेश्चंस आएंगे वो करने से पहले हमें टू थीटा या थ्री थीटा वाले formulas पक्का याद होने चाहिए। जैसे कि अगर जो मैं एग्जांपल के तौर पे बताता हूँ, मान लो हम बात करते हैं साइन टू थीटा की, तो साइन टू थीटा का हमें पता है two sine theta cos theta एक फॉर्मूला होता है। साथ में ही साइन थीटा का एक और फॉर्मूला होता है साइन टू थीटा का, that is two tan theta over one plus tan square theta. और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा इस टाइप के अपने inverse क्वेश्चंस के अंदर। साइन टू थीटा का हमारे पास ये फॉर्मूला हमें याद रखना पड़ेगा। ऐसे ही हमारे पास कॉस टू थीटा का जो फॉर्मूला होता है उसके अंदर हमारे पास क्या होता था, एक था cos square theta minus sine square theta. एक हमारे पास फॉर्मूला होता था two cos square theta minus one, वही किया हमने साइन स्क्वायर को one minus cos square theta लिख के ये फॉर्मूला बना लेते थे, या हम इसको इसी फॉर्म में लिख सकते थे one minus two sine square theta, इस फॉर्म में भी इसको लिख सकते थे। इसी के साथ में हमारे पास एक और फॉर्मूला होता था जिस जो कि टैन की टर्म्स में होगा, वो होगा हमारा one minus tan square theta over one plus tan square theta. ये हमारे पास टैन की टर्म्स में कॉस टू थीटा का फॉर्मूला था और ये भी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, इस टाइप के क्वेश्चन में सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला है। ऐसे ही हमारे पास एक टैन टू थीटा का फॉर्मूला होता है, जो हमारे पास टैन टू थीटा का फॉर्मूला रहता है। टैन टू थीटा वाले क्वेश्चन के अंदर भी बच्चे हमारे पास जो फॉर्मूला रहेगा वो होता है two tan theta over one minus tan square theta. Clear है? तो ये जो हमारे पास formulas हैं ये हमारे काफ़ी ज़्यादा अब यूज़ होने वाले हैं इसके अंदर, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं अभी। जैसे अगर एक क्वेश्चन ले लेते हैं, ये समझ में आ गया, ये formulas हमने याद रख लेना है। अब एक क्वेश्चन उठाते हैं, जैसे कि हमारे पास एक क्वेश्चन है y is equal to sine inverse two x over one plus x square. ये हमारे पास एनसीईआरटी का सिंपल सा बेसिक क्वेश्चन है। तो इस क्वेश्चन के अंदर अगर अब हम कहें हमें डेरिवेटिव निकालना है तो हमें साफ दिख रहा है साइन inverse के साथ काफ़ी कुछ है, उसको हम अलग से डेरिवेटिव निकालेंगे, ओवर कॉम्प्लिकेटेड चला जाएगा अगर डायरेक्ट फॉर्मूला में डाल दिया। तो यहाँ पे हम यूज़ करेंगे सब्सटीट्यूशन। सब्सटीट्यूशन में क्या करेंगे, x की जगह पे tan theta डाल दो, अब मुझे सपना कैसे आ रहा है कि मैं tan theta ही डाल रहा हूँ, मैं साइन कॉस tan कुछ भी डाल सकता था, तो मैंने tan इसलिए डाला क्योंकि अभी जो हमने जैसे formulas देखे थे तो उसमें साफ दिख रहा है कि साइन टू थीटा का formula two tan theta over one plus tan square है, और ऐसा ही कुछ यहाँ बन रहा है two x over one plus x square. तो अगर मैं tan theta डाल दूंगा तो यहाँ पर sine inverse two tan theta over one plus tan square theta बन जाएगा, और जो कि अपने आप में sine inverse sine two theta का फॉर्मूला है। अब inverse फंक्शन से साइन फंक्शन हट जाएगा, हट जाएगा तो हमारे पास बचेगा सिर्फ टू थीटा। पर अब हमारे पास थीटा तो है नहीं, तो हम यहाँ से x is equal to tan theta से थीटा निकाल लेते हैं, tan inverse x। तो मेरे पास y क्या बच गया, टू tan inverse x बन गया ये। अब हम डेरिवेटिव कर देते हैं, dy by d x is equal to two into tan का डेरिवेटिव क्या होता है, one over one plus x square, tan inverse का derivative, and this is our answer. तो differentiation बहुत आसान हो गई जैसे हमने सब्सटीट्यूशन लगाया। एक और क्वेश्चन कर लेते हैं, y is equal to sine inverse of one minus x square over one plus x square. अब यहाँ दूसरे टाइप की प्रॉब्लम आ गई है, क्योंकि यहाँ पर अभी हमने देखा था साइन inverse के अंदर तो tan theta डाल के फायदा हो रहा था, जब ऊपर टू tan theta था, यहाँ तो है ही नहीं ऐसा कुछ। और अगर मैं इस फॉर्मूला को, मतलब इस पैटर्न को रिलेट कराऊं तो ये cos two theta के फॉर्मूला से रिलेट कर रहा है, तो यहाँ तो फिर मतलब अब हमारा cos बनेगा, तो cos को कैसे यूज करेंगे अभी देखते हैं। हम क्या करते हैं, सेम वही x is equal to let x is equal to tan theta put कर दिया। जैसे ही मैंने tan theta put किया तो यहाँ क्या बन गया, यहाँ हमारे पास one minus tan square theta over one plus tan square theta बन गया, और ये क्या बन गया, ये cos two theta का फॉर्मूला है। अब साइन inverse से तो पीछा छूटा ही नहीं ना, cos से, ये तो दो दो फंक्शंस आ गए। तो हम यहाँ क्या करेंगे, इस cos को साइन की टर्म्स में लिख लेंगे, जैसे sine inverse sine of 90 minus theta, sine of 90 minus theta क्या होता है, cos theta होता है, काम बन गया अपना। अब साइन inverse से साइन फंक्शन हट जाएगा तो y क्या बन गया हमारा, pi by two minus two theta, और थीटा क्या बना था अपना, tan inverse x, ये वैल्यू यहाँ डाल देते हैं, तो y is equal to pi by two minus tan inverse x, done. और इसके साथ टू मल्टीप्लाई था। डेरिवेटिव करते हैं अब, dy by d x is equal to pi by two तो कांस्टेंट था, उसका डेरिवेटिव हो गया zero minus two into tan inverse x का डेरिवेटिव क्या होगा, one over one plus x square, and we get the result minus two over one plus x square, and this is our answer.
क्लियर है? easy. तो बहुत ज़्यादा कुछ कॉम्प्लिकेटेड नहीं होगा, इसी टाइप के क्वेश्चंस होंगे, बस हमने दिमाग लगाना है कि हमारा Trigonometric रेशियो जो inverse फंक्शन है इनिशियली कैसे कटेगा और उसके बाद सब्सटीट्यूशन वाले फंक्शन का हमारा डेरिवेटिव निकल जाएगा। ये हमारा inverse Trigonometric functions का differentiation हो गया है। इसके बाद हमारा नेक्स्ट पार्ट है लॉगरिथमिक और एक्सपोनेंट फंक्शन। अब लॉगरिथमिक और एक्सपोनेंट फंक्शंस करने से पहले एक बार कुछ log की प्रॉपर्टीज पढ़ लेते हैं। log क्या होता है? देखो log जो होता है बेसिकली log एक जैसे हमारा Trigonometric फंक्शन होते हैं इसी तरीके से लॉगरिथमिक फंक्शंस होते हैं और इनकी कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं, कुछ इनके रूल्स होते हैं जिस तरीके से हम इनको यूज करेंगे। जैसे स्टार्ट करते हैं log x raise to the power a, अगर ऐसा हो तो इसको मैं a log x भी लिख सकता हूँ। मैंने क्या किया, पावर आगे ले गया मैं और x यहाँ रह गया हमारा, तो a log x में लिख सकता हूँ। अगर हमारे पास log of a into b होगा, अगर हमारे पास log a into b होगा, दोनों मल्टीप्लाई हो रहे हैं, तो मैं इसको log of a plus log of b लिख सकता हूँ। और अगर यहाँ डिवाइड हो रहे होते तो मैं इसको क्या लिखूंगा, log of a minus log of b। Clear है? और log of a to the base b, जो छोटा सा b लिखा है इसको क्या कहेंगे हम, टू the base. इसका मतलब होता है log a by log b। ये ध्यान रखना, इसमें कंफ्यूज मत होना, ये वाली चीज़ और ये वाली चीज़ सेम नहीं है, क्योंकि वहां पे a by b था, यहाँ log a by log b है। क्लियर है? और log 10 की वैल्यू हमेशा हमारे पास 1 होती है। जब हम लिखते हैं log x तो वो log x नहीं होता है, actually log to the base 10 की तरह ट्रीट करते हैं उसे, तो वो log x by log 10 लिखेंगे जिसकी वैल्यू अल्टीमेटली 1 हो जानी है। तो मेन जो हमारे जो काम आने हैं वो इन्हीं में हमारा काम चल जाएगा, ऊपर वाली तीन प्रॉपर्टीज हमारी log की लग जाएंगे। इसी के साथ जो एक्सपोनेंट फंक्शन होता है, एक्सपोनेंट फंक्शन की कुछ खास प्रॉपर्टीज हमने यूज नहीं करनी, वो e की पावर x है, उसका डेरिवेटिव e की पावर x रहेगा। सिर्फ चेंजेस जो आएंगे उसमें हम क्या लगाएंगे कि जो हमारे पास chain rule होता है, जो चेंजेस आएंगे वो chain rule वाले लगेंगे। जैसे कि अगर मान लो मेरे पास y is equal to e की पावर साइन एक्स आ जाए, तो अब मैं इसका डेरिवेटिव कैसे निकालूंगा, dy by d x is equal to e की पावर साइन एक्स का डेरिवेटिव तो e की पावर साइन एक्स ही रहेगा, लेकिन साथ में साइन एक्स का जो डेरिवेटिव आएगा वो क्या बन जाएगा, cos x। क्या किया मैंने, chain rule लगा दी, मैंने e की पावर साइन एक्स का डेरिवेटिव e की पावर साइन एक्स लगाया और साइन एक्स का डेरिवेटिव फर्दर cos x उसके साथ मल्टीप्लाई कर दिया। ये हमारा बन गया इसका डेरिवेटिव। जिस मर्जी तरीके से एक आधा क्वेश्चन और कर लेते हैं, जैसे e की पावर मान लेते हैं यहाँ पे tan x होल की पावर 5 होता, कुछ भी ऐसा होता, तो सबसे पहले क्या करेंगे बच्चा, power rule, पाँच आगे मल्टीप्लाई, e की पावर टेन एक्स होल की पावर फोर इंटू, अब e की पावर टेन एक्स का तो e की पावर टेन एक्स डेरिवेटिव होएगा और टेन एक्स का डेरिवेटिव क्या होएगा, सीकेंट स्क्वायर एक्स। सिंपल है, x का हो गया वन, वो लिखने की ज़रूरत नहीं। क्लियर? इस तरीके से हम एक्सपोनेंट फंक्शंस को यूज़ कर सकते हैं और या डेरिवेटिव निकाल सकते हैं। मेन बात आती है हम log जो है हमारा, उन log को कहाँ यूज़ करेंगे। इन log की प्रॉपर्टीज़ को यूज़ करके हम बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड से क्वेश्चन को छोटा करेंगे। एक क्वेश्चन बनाते हैं, जैसे कि ये देखना ज़रा, यहाँ पर हमने एक क्वेश्चन बनाया है अपना, हमारे पास है y is equal to square root of, random ऐसे कोई क्वेश्चन रख लेते हैं, one plus x square into one minus x whole divided by x square plus three x minus eight, कुछ भी ऐसा। अब मुझे इसका डेरिवेटिव निकालना है। अब ध्यान से देखें इस फंक्शन के अंदर क्या इशू है। हमारे पास दो चीज़ें ऊपर मल्टीप्लाई हो रही हैं, एक चीज़ नीचे डिवाइड भी हो रही है, होल की पावर भी है, तो division rule भी लग गया न्यूमरेटर बाय डिनोमिनेटर वाला, product rule भी लग गया, power rule भी लग गया, बहुत ज़्यादा खिचड़ी हो गई है और बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा लास्ट में फाइनल आंसर निकालते हुए। तो इसका बेस्ट और आसान तरीका क्या है, हम log के ट्रिक्स लगाएंगे इस पर। क्या करेंगे, इसको लिख लेते हैं टेकिंग log बोथ साइड। जैसे ही हमने टेकिंग log बोथ साइड लिखा तो यहाँ आ गया log y और यहाँ आ गया log ऑफ, ये अंडर रूट का मतलब raise to the power one by two था, इसको पावर वन बाई टू लिख लेते हैं, whole divided by x square plus three x minus eight raise to the power one by two. सबसे पहली प्रॉपर्टी हमने क्या किया था log की प्रॉपर्टी में, अगर x की पावर a है तो ये आगे मल्टीप्लाई हो सकती है, तो हमारा जो पावर वन बाई टू है वो आगे मल्टीप्लाई हो जाएगी। इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ one by two log of one plus x square into one minus x whole divided by x square plus three x minus eight. लिख सकता हूँ ऐसा, कोई दिक्कत, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई परेशानी नहीं। अब हमें पता है log a by b की भी प्रॉपर्टी लिखी थी हमने, log a by b में क्या था, log of a minus log of b। तो इसमें न्यूमरेटर बाय डिनोमिनेटर को आपस में माइनस करके लिख लेते हैं। log ऑफ a, a में क्या है one plus x square into one minus x, और b में क्या है जो डिनोमिनेटर है log of x square plus three x minus eight. बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। अब छोटा हो रहा है, सिंप्लीफाई होता जा रहा है। अब यहाँ दो चीज़ें मल्टीप्लाई में है तो हमें log की एक और प्रॉपर्टी पता है, log of a into b को हम क्या लिख सकते हैं, log of a plus log of b। Log of a plus log of b minus log of x square plus three x minus eight. Clear है? अब ये पूरा सिंप्लीफाई हो चुका है। अब हम इसका करेंगे डेरिवेटिव। तो जब हमने log y का डेरिवेटिव किया, ठीक है, ये इक्वल्स टू log y यहाँ लिख लेते हैं, और अब हम सीधा इसका डेरिवेटिव करना शुरू करेंगे। जैसे ही मैंने डेरिवेटिव किया, one by y, log y का derivative one by y, y का derivative d y by d x is equal to one by two as it is, log का derivative one over one plus x square into one plus x square का डेरिवेटिव वन का तो हो गया जीरो, एक्स स्क्वायर का हो गया टू एक्स, प्लस log का derivative one over one minus x, one का डेरिवेटिव जीरो माइनस एक्स का डेरिवेटिव माइनस वन, क्योंकि एक्स का वन हो जाएगा, इंटू माइनस था तो वो माइनस वन आ गया, माइनस log का derivative x square plus three x minus eight और एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव क्या आ गया टू एक्स प्लस थ्री, और ये हमारा आंसर आ चुका है। लेकिन हमें तो सिर्फ d y by d x चाहिए था, तो y को हम क्या कर देंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई। तो d y by d x is equal to y by two whole into two x over one plus x square plus, plus की जगह माइनस कर देते हैं उसे आगे, minus one by one minus x minus two x plus three whole divided by x square plus three x minus eight. This is our answer. हमें अब क्या करना है, अगर और ज़्यादा थोड़ा डेकोरेट करना है, y की जो वैल्यू थी शुरू में वो डाल देते हैं यहाँ पे, y की वैल्यू थी one plus x square over one minus x and जो भी थी वो यहाँ लिख देंगे और वो मल्टीप्लाई में रहने देंगे, कुछ ज़्यादा इसको सिंप्लीफिकेशन करने नहीं भागना है। तो इस तरीके से हम log की प्रॉपर्टी लगा के इसको सॉल्व कर सकते हैं। डन है। लेकिन log की प्रॉपर्टी सिर्फ ऐसे ही क्वेश्चंस में नहीं लगती है। यहाँ तो हमारे पास ऑप्शन था कि हम log लगा भी सकते हैं, बिना log भी कर सकते हैं, लेकिन बिना log हम बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते, ओवर लेंदी जाता। असली log कहाँ काम आएगा, जहाँ पर x और y पावर में चले जाएंगे। जैसे कि मान लेते हैं हमारे पास एक क्वेश्चन है y is equal to x raise to the power sine x। अब इसका तो हम डेरिवेटिव कर ही नहीं सकते क्योंकि power rule भी क्या लगाऊं इसमें, chain rule भी क्या लगाऊं मैं। तो ऐसे के अंदर जब भी x या y पावर में चले जाते हैं तो हमें log लगाना पड़ेगा। अब इसमें log का गेम कैसे करेंगे, देखो taking log both side, log y is equal to log of x raise to the power sine x। जैसे ही x और y पावर में गए हमने log ले लिया। अब प्रॉपर्टी क्या थी, x की जो पावर थी वो आगे मल्टीप्लाई हो जाएगी, तो sin x तो आगे आ गया और log ऑफ x आ गया। क्लियर है, sin x हमारा आगे आ गया और log x साथ में रह गया। अब हम करेंगे डेरिवेटिव, log y का डेरिवेटिव वन बाय y, y का d y by d x is equal to, इसमें क्या लगेगा, अब ये तो दो फंक्शंस बन गए, एक लॉगरिथमिक और एक Trigonometric, product rule लगेगा। log x को रखा, sin x का derivative cos x plus sin x को रखा, log x का डेरिवेटिव वन बाई एक्स हो गया। अब y को क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं, dy by dx is equal to y into log of x into cos x plus sin x by x।
ऐसा। अब हमारे पास y की जो वैल्यू थी वो डाल देते हैं। Y की वैल्यू क्या थी, x raise to the power sine x into y into log, sorry y की तो हमने वैल्यू डाल दी, अब इसकी ज़रूरत नहीं है अपने पास, तो ये बन गया log of x into cos x plus sine x by x and this is our answer. तो जहाँ पर भी x और y power में चले जाते हैं वहाँ पे हम इस तरीके से log लेके उसको सिंप्लीफाई करेंगे। दो तीन क्वेश्चन और कर लेते हैं इस टाइप के। क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं, जैसे x की पावर x माइनस टू की पावर साइन x, ये है हमारे पास। अब यहाँ पे x की भी पावर में x चला गया, टू की पावर में भी x चला गया। तो अब मैं यहाँ पे अगर log लेता हूँ, एक चीज़ समझना है, यहाँ पे बीच में प्लस माइनस आ गया, पावर में x तो है बट साथ में यहाँ प्लस माइनस में आ गया। अगर मैं यहाँ मान लो log ले भी लेता हूँ, log y is equal to log of x raise to the power x minus two raise to the power sine x, यहाँ होल की तो पावर कुछ है ही नहीं, वो तो आगे मल्टीप्लाई होके आ नहीं सकती, तो हम तो फिर फंस गए, यहाँ तो कोई फ़ायदा ही नहीं हुआ log लेने का। तो ऐसे क्वेश्चंस में हम स्ट्रेट अवे log नहीं लेंगे, हम पहले इनका नाम रख लेंगे। छोटा सा हम क्या करेंगे, जैसे यहाँ पे हमने क्या किया, क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले अब हम इनके नाम रख लेते हैं अलग से। जैसे इसका नाम रख लेते हैं u और इसका नाम रख लेते हैं v। मतलब हमने क्या किया, let u is equal to x raise to the power x and v is equal to two raise to the power sine x। जहाँ बीच में प्लस माइनस आया हमने इस टाइप से किया। ऐसा क्यों किया, क्योंकि अब जब मैं डेरिवेटिव करूंगा dy by D x तो ये क्या निकलेगा, d u by d x minus d v by d x. अगर मेरे पास d u by d x और d v by d x की वैल्यूज़ हैं तो मैं यहाँ पे डाल दूंगा तो हमारा आंसर आएगा। तो हमने जो अलग से दो क्वेश्चंस बन गए हैं, ध्यान से देखो, यहाँ x की पावर वाले अलग से दो सेपरेट क्वेश्चंस बन गए हैं, तो हम उनको सिंप्लीफाई कर लेते हैं। जैसे u is equal to x raise to the power x, इसमें log ले लेते हैं। अब जब यहाँ log लिया तो log u is equal to log of x raise to the power x, जिसको मैं x log x लिख सकता हूँ, लिख सकता हूँ। अब डेरिवेटिव करते हैं, log का डेरिवेटिव वन बाई you, u का derivative d u by d x. यहाँ पे अपना chain rule लगेगा, log x को रखा, x का किया वन प्लस x को रखा, product rule लगा था वहाँ पे, x को रखा, log x का डेरिवेटिव वन बाई एक्स, ठीक है, ये हमारा कट गया। तो हमारे पास d u by d x क्या निकल गया, u into log x plus one, और u की वैल्यू क्या थी हमारी, x raise to the power x into log x plus one. ये हमारे पास d u by d x निकल गया। ऐसे ही हम एक काम करते हैं, d v by d x निकाल देते हैं यहीं पे। जब मैंने d v by d x देखा तो d v by d x कैसे निकला हमारा, v is equal to two raise to the power sine x है।
ऐसा था। तो log लेते हैं, log of v is equal to log of two raise to the power sine x, जिसको मैं क्या लिख सकता हूँ, साइन एक्स log टू। अब यहाँ देखो जब हमने डेरिवेटिव किया one by v d v by d x, अब देखो log टू तो कांस्टेंट है तो उसको हम साथ में बस मल्टीप्लाई में लिख लेते हैं, और साइन एक्स का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, कॉस एक्स। क्लियर बात है ये। तो यहाँ से d v by d x क्या निकल गया, v को क्रॉस मल्टीप्लाई किया, v की वैल्यू थी two raise to the power sine x into cos x साथ में और log टू। तो ये आ गई है d v by d x और d u by d x दोनों की। तो यहाँ पे हम d v by d x की वैल्यू डाल देते हैं और यहाँ पे d u by d x की वैल्यू डाल देते हैं, तो हमारे पास क्या निकलेगा, d y by d x is equal to x raise to the power x log of x plus one plus two raise to the power sine x into cos x into log of two, and this is our answer. Clear है? ये हमारा लॉगरिथमिक फंक्शंस का यूसेज हमें समझ में आ गया। जब भी एक्स और वाई पावर में गए, जब भी कॉम्प्लिकेटेड ज़्यादा खिचड़ी हो गई, हमने log ले लिया और सिंप्लीफाई कर लिया। इसके बाद हमारे पास आता है कुछ पैरामेट्रिक फॉर्म्स। पैरामेट्रिक फॉर्म्स में क्या होता है, लॉगरिथमिक फॉर्म्स के बाद आएगा पैरामेट्रिक फॉर्म में क्या होता है, यहाँ पर एक और थर्ड वेरिएबल आ जाएगा, कुछ एक नया फंक्शन आ जाएगा जिसके रिस्पेक्ट में हमारे y और x depend कर रहे होंगे। जैसे मान लो यहाँ पे y is equal to हमें दे रखा है a cos theta, मान लेते हैं कुछ ऐसा है हमारे पास, और x हमें दे रखा है a sin theta. X भी थीटा पे डिपेंड कर रहा है, y भी थीटा पे डिपेंड कर रहा है, और निकालना क्या है हमें, dy by D x. तो यहाँ पे x और y खुद एक अलग वेरिएबल पे, एक अलग नए फंक्शन पे डिपेंड कर रहे हैं। तो जब मैं यहाँ देखो थीटा बाई डी एक्स आ जाएगा, ये तो इसका तो कोई फ़ायदा ही नहीं हुआ, हमें d theta by d x सब पता नहीं और हमारे पास आंसर एक अलग वेरिएबल की टर्म्स में आएगा। तो इसीलिए हम इनको कैसे करेंगे, हम इनको dy by D x ना निकाल कर हम क्या करेंगे, पहले dy by d theta निकाल देते हैं। विद रिस्पेक्ट टू थीटा ही हमने डेरिवेटिव किया, तो a आ गया एज it is, cos का आ गया माइनस साइन थीटा, और जिसके रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव कर रहे हैं तो थीटा का डेरिवेटिव हो गया वन। ऐसे ही dx by d theta निकाल देंगे, a sign का डेरिवेटिव आ गया कॉस थीटा। अब dy by d theta और dx by d theta को डिवाइड कर देते हैं, dy by d theta divided by dx by d theta, and we get a with negative sign sin theta upon a cos theta. अब d theta d theta हट जाएगा और dy by dx बच गया, और वो क्या आ गया, a से a cut गया, sin by cos क्या आ गया, tan theta. आंसर क्लियर है। तो जब भी, भी एक थर्ड फंक्शन आएगा तो y को भी उस थर्ड फंक्शन के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव कर दो, x का भी उसके रिस्पेक्ट में कर दो, दोनों को डिवाइड कर दो और फाइनल रिजल्ट आ जाएगा हमारे पास। सिंपल है, इसको कहते हैं बच्चा पैरामेट्रिक फॉर्म। पैरामेट्रिक फॉर्म के बाद आता है बच्चा हमारे पास second order डेरिवेटिव। अब second order डेरिवेटिव का मतलब क्या होता है, Second order derivative मतलब अब हम डिफ्रेंशिएट करके छोड़ेंगे नहीं, जो आंसर आएगा उसका एक बार और डेरिवेटिव कर देंगे, उसको एक बार और डिफ्रेंशिएट कर देंगे। जैसा कि हमारे पास मान लेते हैं क्वेश्चन है y is equal to x cube plus sine theta, कुछ ऐसा क्वेश्चन है और हमें इसका second order डेरिवेटिव निकालना है। Second order डेरिवेटिव का मतलब हुआ पहले हमने किया dy by D x, निकल गया three x square plus sine का डेरिवेटिव आ गया कॉस थीटा, सॉरी यहाँ थीटा नहीं करते, यहाँ एक्स रख लेते हैं क्योंकि इसको फिर हम एक अलग तरह का क्वेश्चन बन जाएगा वरना, तो यहाँ कॉस एक्स बन गया, ठीक है। एक्स क्यूब का डेरिवेटिव आ गया three x square, sine x का डेरिवेटिव आ गया कॉस एक्स, ये सिंगल डेरिवेटिव आ गया था। हमें तो second order डेरिवेटिव चाहिए, तो second order डेरिवेटिव के लिए मैं क्या करूँगा, इसी का मैं फिर से डेरिवेटिव करूँगा। और second order डेरिवेटिव को लिखते कैसे हैं, d two y by d x square. अगर फंक्शन होता तो डबल डैश एक्स लिख देते या सीधा होल के ऊपर डबल डैश लगा देते। अब करेंगे क्या, जो आंसर आ रखा था उसका फिर से डेरिवेटिव, थ्री तो साथ में मल्टीप्लाई है, एक्स स्क्वायर का derivative two x plus cos x का डेरिवेटिव क्या आएगा, माइनस साइन एक्स, जिसको हम क्या लिखेंगे, six x minus sine x. सीधी सी बात है, ठीक है। हर बार हमने क्या करना है, सिंगल ऑर्डर डेरिवेटिव निकाला और उसका फिर से डिफ्रेंशिएट कर दिया, second order आएगा। अगर थर्ड ऑर्डर डेरिवेटिव निकालने को कहा जाए तो क्या करेंगे, जो second order में आया है उसका फिर से डेरिवेटिव कर दो, वो थर्ड ऑर्डर डेरिवेटिव आ जाएगा। क्लियर है? इस तरीके से हम second order डेरिवेटिव के क्वेश्चंस कर सकते हैं। जो इसके कुछ स्पेशल टाइप के क्वेश्चंस होते हैं जो टू प्रूफ वाले आते हैं, मैं एक दो वो करवा के दिखाता हूँ। ये हमारे पास क्वेश्चन है y is equal to sine inverse x and we have to show that one minus x square whole into d two y by d x square minus x into d y by d x is equal to zero. ये हमें प्रूफ करना है। तो एक तो तरीका क्या है, मैं सीधा डेरिवेटिव निकालता हूँ, फिर से डबल डेरिवेटिव निकालता हूँ और इनके अंदर वैल्यू डाल देता हूँ। जो हमारे पास ये है, अगर मैं इनके अंदर डबल डेरिवेटिव और सिंगल डेरिवेटिव की वैल्यू सब्सटीट्यूट कर देता हूँ तो अल्टीमेटली सॉल्व होकर जीरो आ जाएगा। एक तरीका क्या होता है, स्पेशली जहाँ inverse फंक्शन आता है, स्क्वायर रूट्स आते हैं, लॉगरिथमिक फंक्शंस आते हैं, वहाँ पे इस तरीके से वैल्यू सब्सटीट्यूशन में थोड़ा मुश्किल जाएगा। आसान क्या रहता है कि हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे। अभी मैं करके दिखाता हूँ, साफ समझ में आएगा। जैसे कि y is equal to sine inverse x है, तो पहले डेरिवेटिव करते हैं। Dy by D x क्या आएगा, साइन inverse एक्स का डेरिवेटिव होता है one over under root of one minus x square. ये आ गई है dy by D x की वैल्यू। अब क्या करते हैं, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते हैं। जब मैं इसे क्रॉस मल्टीप्लाई करूंगा तो square root of one minus x square into d y by d x is equal to one आ जाएगा। अब फिर से डेरिवेटिव करते हैं। जब मैं फिर से डेरिवेटिव करूंगा तो क्या आएगा, d y by d x को हमने रखा और square root of one minus x square का डेरिवेटिव करेंगे तो square root of one minus x square में पहले पावर आगे मल्टीप्लाई और वन माइनस एक्स स्क्वायर की पावर क्या होएगी, one by two minus one minus one by two into one minus x square का डेरिवेटिव वन का तो जीरो होगा और एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव क्या आएगा, minus of two x. Done.
Plus square root of one minus x square को रखा और d y by d x का डेरिवेटिव किया d two y by d x square, और जो आर एच एस में वन था उसका डेरिवेटिव हो गया ज़ीरो। चलो अब हम क्या करते हैं, टू से ये टू कट गया, तो d y by d x into square root of one minus x square, power minus थी तो डिनोमिनेटर में रूट के साथ लिख दिया और नेगेटिव था वो मैंने एक्स यहाँ मल्टीप्लाई कर दिया, plus d two y by d x square into square root of one minus x square is equal to zero. Rearrange करते हैं। अब हमें जो टू प्रूफ चाहिए था उसके अंदर डिनोमिनेटर में कुछ नहीं है, तो एक काम करते हैं एलसीएम ले लेते हैं। जब हम एलसीएम लेंगे तो क्या आएगा, under root of one minus x square, तो d y by d x into minus x plus d two y by d x square, जब मैंने एलसीएम लेकर ऊपर मल्टीप्लाई किया तो उसका स्क्वायर रूट हट गया वन माइनस एक्स स्क्वायर और whole divided by square root of one minus x square equals to zero. Cross multiply करते हैं, one minus x square under the root zero के साथ जाके जीरो हो गया, तो ये बन गया। रीअरेंज करते हैं, d two y by d x square into one minus x square minus x into d y by d x which is equals to zero and hence proved. This is what we have to prove, this is what we have to show. तो सीधा आंसर निकल जाता है इस टाइप के क्वेश्चंस में, ठीक है। अगर किसी को कॉम्प्लिकेटेड लगता है कि इस टाइप से तो मुश्किल जा रहा है, तो सीधा करो d y by d x की वैल्यू निकलो, डबल डेरिवेटिव की वैल्यू निकालो, जो टू प्रूफ है उसमें सब्सटीट्यूट कर दो, पर वो कई बार थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड चला जाता है। क्लियर है?